यहाँ तक कि सड़क पर गाय जो गोबर कर देती है, कुछ लोग ऑनलाइन अमेज़न पर सेल करते हैं। यहाँ तक देखा गया कि बाबा रामदेव ने तो जो स्मॉल स्केल पर business करता है ना, उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, के जरिए प्रमोट नहीं करेंगे तो उनके प्रोडक्ट की जानकारी भी लोगों तक नहीं पहुंचेगी। हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम, वर्कशॉप भारत के अलग अलग राज्यों में होते रहते हैं। बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में बहुत सारे लोग अलग अलग प्रश्न पूछते हैं। कोई सेल्स को लेकर पूछता है, कोई मार्केटिंग को लेकर, कोई प्रमोशन को लेकर, कोई business के एक्सपेंशन को लेकर। लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं जो लोग ओपन प्लेटफॉर्म पर पूछ नहीं पाते हैं। जब टी ब्रेक होता है या लंच ब्रेक होता है, वो मेरे पास आते हैं और मुझसे पूछते हैं कि sir ये बताएं कि हमारा business ना डूबने की कगार पर आ गया है, हम ऐसा क्या करें कि हमारा business तेज़ी से आगे बढ़े। या बहुत सारे लोग तो यहाँ तक स्पष्ट कहते हैं कि sir मेरा business बिल्कुल डूब गया है, बहुत अच्छा सेटअप था, अच्छा प्रॉफिट था, अच्छी सेल थी, लार्ज नंबर ऑफ एम्प्लॉय थे, टर्नओवर भी अच्छा था, लेकिन उसके बावजूद भी मेरा business डूब गया है। तो दोस्तों एक बात ध्यान रखिएगा, भारत जैसे देश में जहां पर हर आकार और प्रारूप का business चलता है, मतलब आपके पास अगर कुछ सैकड़ों रुपए हैं ना तो भी आप business कर सकते हैं, हज़ारों रुपए हैं तो भी business कर सकते हैं, लाखों और करोड़ों रुपए में भी business के सेटअप बनाए जा सकते हैं। भारत सरकार ने ना business को लेकर कोई बहुत बड़े रूल एंड रेगुलेशंस नहीं बनाए। स्मॉल स्केल business कोई भी आसानी से एस्टेब्लिश कर सकता है और हर वो चीज़ जो इस पृथ्वी पर है भारत जैसे देश में बेची जाती है। प्राकृतिक रूप से मिलने वाला पानी भी बॉटल में भरकर बेचा जाता है। यहाँ तक कि सड़क पर गाय जो गोबर कर देती है उसके भी उपले बनाकर कुछ लोग ऑनलाइन अमेज़न पर सेल करते हैं। यहाँ तक देखा गया कि बाबा रामदेव ने तो गौमूत्र को भी बॉटल में भरकर बेचना शुरू कर दिया। मतलब हर चीज़ बिकती है, यहाँ तक कि सड़क पर अगर कोई कबाड़ भी पड़ा हुआ है तो वो भी कोई ना कोई उठाकर ले जाता है और उससे भी कोई ना कोई प्रोडक्ट डेवलप कर दिया जाता है या री इन्वेंशन करके उसको रिसाइकल करके अलग मटेरियल के रूप में यूज़ किया जाता है। उसके बावजूद भी अगर हमारे जैसे देश में ना, जहाँ इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है, कोई business फेल हो जाता है तो उसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं। तो सबसे पहला काम जो आपको करना है, अपनी business आइडेंटिटी से अलग हटकर सामने एक व्यूअर के रूप में अपने business को देखें। आप देखेंगे कि आपके business के अलग-अलग प्रारूप हैं, अलग-अलग सेक्टर हैं, अलग-अलग डिवीजन हैं। कहां पर प्रॉब्लम है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। और आपके business में दो तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, एक इंटरनल प्रॉब्लम और एक एक्सटर्नल प्रॉब्लम। तो बात करते हैं इंटरनल प्रॉब्लम के बारे में। कई बार हम अपने प्रोडक्ट को लंबे समय तक एक जैसा बनाए रखते हैं, उसमें कोई डेवलपमेंट नहीं करते। हमें ये देखना होगा कि हमारी इंडस्ट्री में लोग किस तरह से प्रोडक्ट में क्या-क्या डेवलपमेंट कर रहे हैं, क्या-क्या रिसर्च कर रहे हैं, क्या रिनोवेशन कर रहे हैं, क्या नया इनोवेशन कर रहे हैं, ये सारी चीज़ आपको देखनी होगी।
ज़्यादातर business केवल और केवल पूंजी के अभाव में डूब जाते हैं, इसीलिए ज़रूरत है फाइनेंस मैनेजमेंट को समझने की। व्यापारी जो स्मॉल स्केल पर business करता है ना, उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? वो business में सबसे पहले अपनी जेब से पैसा लगाता है, business को अच्छे से चलाता है, प्रॉफिट होता है तो कमा लेता है और कमा के पैसा घर ले जाता है, और प्रॉफिट होता है और कमा के पैसा घर ले जाता है। मतलब वो पैसा कमाता जाता है और घर ले जाता जाता है। प्रॉब्लम ये है कि business man कभी भी अपने business में री इन्वेस्ट नहीं करता, और जब आप अपने business में री इन्वेस्ट नहीं करते तो आपके business की ग्रोथ रुक जाती है। वहीं आपका कॉम्पिटिटर यही सब काम कर रहा होता है, जिसकी वजह से वो आपसे कई गुना आगे निकल जाता है। इसके अलावा कई बार प्रॉब्लम जो होती है ना, वो इंटरनल टीम की वजह से होती है, पार्टनर्स की वजह से होती है। आपके पार्टनर का सामंजस्य आपसे ठीक नहीं है, आपकी टीम का कोऑर्डिनेशन आपसे ठीक नहीं है, आपकी टीम इस तरह से काम कर रही है जहां पर आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा आ रही है। मतलब यदि टीम सही तरीके से काम करे और अपनी काबिलियत का हंड्रेड परसेंट दे तो आप आसानी से अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटा सकते हैं, जिससे आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ सकता है। इसके अलावा कई बार प्रॉब्लम जो होती है वो सेल्स से रिलेटेड होती है। हमारी सेल्स टीम इतनी सक्षम नहीं होती कि वो ठीक तरीके से सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सके, और सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए कई बार हम मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल नहीं करते। दोस्तों, कहते हैं ना कि आज डिजिटल युग चल रहा है, और डिजिटल इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के इस युग में जो लोग अपने business को ऑनलाइन नहीं करेंगे, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के जरिए नहीं करेंगे, सोशल मीडिया के जरिए प्रमोट नहीं करेंगे, तो उनके प्रोडक्ट की जानकारी भी लोगों तक नहीं पहुंचेगी। इसीलिए ज़रूरत है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का भरपूर इस्तेमाल करने की, और कई बार ट्रेडिशनली लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं। ज़रूरत है business को एक्सपेंशन पर ले जाने के लिए अपने business में dealership system, franchise system, C and F system, super stockist, इस तरह के चेन सिस्टम डेवलप करने की, ताकि आपकी सेल्स की यूनिट बढ़े। जब आपकी सेल्स की यूनिट बढ़ेगी तो आप आसानी से अपने business को एस्टेब्लिश कर पाएंगे। ज़रूरत है business के चार पिलर्स को मजबूती से बनाने की: आपका मैनेजमेंट, आपका फाइनेंस, आपकी सेल्स, आपकी प्रोडक्शन, आपकी मार्केटिंग, और इन सभी के ऊपर आपका विजन। एक टीम के लीडर का जो विजन होता है ना, वही टीम का भी विजन होता है। आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए, वो जोश होना चाहिए, वो जुनून होना चाहिए कि आप अपनी टीम में भी वही जज्बा, जोश और जुनून वैसे ट्रांसफ़र कर सकें जिस तरह से वो आपके मन में है। ये तो हो गया इंटरनल मैटर। बहुत सारे मैटर जो एक्सटर्नल होते हैं, जैसे उस प्रोडक्ट या उस सर्विस को लेकर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्या हैं, आने वाले समय में वो business कहीं कोलैप्स तो नहीं कर जाएगा या वो इंडस्ट्री ऑब्सोलेट तो नहीं हो जाएगी। दूसरा, आपका कॉम्पिटिटर सेम प्रोडक्ट किस प्राइस पर मार्केट में अवेलेबल करा रहा है, क्या फीचर्स वो दे रहा है, आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस के बारे में भी स्टडी करना होगा। इसके साथ साथ अपने फाइनेंस को मैनेज करते हुए, भविष्य की प्लानिंग करते हुए अपने business में री इन्वेस्ट करना होगा। और बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो business टू business वेरी करता है।
आप अगर अपने business की किसी भी प्रॉब्लम को पूछना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप business की अपडेट वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। कहते हैं ना कि कंपटीशन के इस युग में first mover and fast mover दोनों अलग-अलग होते हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उस business के मॉडल को, सिस्टम को, प्रोडक्ट को किसने इंट्रोड्यूस किया। फर्क इस बात से पड़ता है कौन उसको फास्ट मूव करेगा। इसीलिए यदि आप फास्ट मूवर बनना चाहते हैं तो वीडियोस को ठीक से समझें और समझने के बाद उसको अपने business में इंप्लीमेंट करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय Bharat. This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.